हेलो फ्रेंड्स मेरा नमंकी द्वर्मा है इससे पहले आप मुझे और बहुत सारी वीडियो में देख चुके हैं जो मैंने एंपीबी करॉप्शन और बिलिंग के उपर बनाई हैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ के एंपीबी के कोई भी कर्मचारी कोई भी अधिकारी या बड़े पत्की अधिकारी आपको किसी भी तरह से मूर्ख बनाने में कोई भी कमी नहीं छोड़ेंगे मैं यह वर्ड इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जब मेरा 60,000 रुपय का बिल आया था तो मैंने अपने जोन के एई को कहा के मेरा जो यह बिल आया है यह गलत बिल है इसको आप करेक्ट कीजिए क्योंकि इसके अंदर 6,022 रिडिंग एक ही महीने माई जिसमें और सतन 200 एक यूनिट पर डे क्या रही है जो किसी भी कंडिशन में पॉसिबल नहीं है पर इन्होंने मेरी कोई भी बात नहीं मानी थी और मुझे कहा था कि एक बार बिल अगर जनरेट हो गया बले वो सही हो या घलत हो आपको उतने अमौन का बिल पे करना ही होगा और इसको करना था कि यह हमारे मेंटर रीडर की गलती है लेकिन MPEB का जो सिस्टम होता है बिलिंग का जो बोले एक सौफवेर है जो उसके अंदर अगर एक बार आपका एंट्री डाटा में शीट में आपकी एंट्री हो जाती कि आपकी इतने रीडिंग जली है तो उसको चेंड करना हमारे हाट में नहीं होता है उनने भी मुझसे यही बात कही थी लेकिन जम मैं अगर बुगता फोरम में केस जीता केस जीतने के बाद मेरे वह बिल को त développ को खारीश कर g트가 डिया गया और उसके जगह पर 300 reading के अप्रोक्स जो है उसके अंदर बिल को देने का उसके अंदर उन्होंने जो है ओर्डर दिया था मतलब जो केस मेरे फेवर में आथा तो जब वो केस जीतने के रिपोर्ट जब वहाँ पर गई वो चार पेज के रिपोर्ट थी उसमें लास्ट का जो चोथा पेज था उसके लास्ट पेरेग्राफ में लिखा हुआ था कि बिल बड़कास तो होने के बाद बिल जनलेट होने से लेकर केस के रिजल्ट आने तक के दर्मियान जितने भी जो सरचार या शुल का मतलब जो पेनल्टी मुझे लगी है जिसे MPEB की जो भी अगर बखाया आ रहेती है उसके उपर 1% का आपको पेनल्टी लगती है तो जो 6-7 में ने जो पूरा केस और जो प्रकरेंट चला पूरा बिल आने के बाद के हैं तो उसमें जो करेक्शन वाला अमाउंट था उसको मही पर हमारा जोन जो गुमास्ता लगर लगता है वहाँ पर बिल को करेक्शन करने के लिए एक सीनिय सिटीजन एम्प्लोईज लेडी है वहाँ पर वह मेडम ने उस बिल को मेरे सामने दो मिनिट के अंदर ही जो मेरा बासाट हजार एक सोचब़ीस रुपे का जो बिल था उसको दो मिनिट के अंदर ही मेरे सामने पच्चिस हैर आट सो अठावीस में कर दिया लेकिन उन्हें उस समय पेमेंट सर्चाज और पेनल्टी वगरा को नहीं हडाया था जिसके लिए मैंने दुबारा उन्हें बता आया कि आपने इसके अंदर उसको नहीं हडाया है उसके बाद इमीजेट उन्हें एक को और बार मेरे सामने उसको बीस हजार चारसो इंक्यानू का मैं मतलब उस अमाउंट को चेंज कर दिया और इसी बात को मुझे उनको बताने के लिए छे से साथ महीने परशान होना पड़ा और किसी भी तरह के एम्पलॉईज ने और अधिकारी ने एई जेई और सरकार गुझे तक ने इस बात को नहीं माना था कि हम इसको चेंज नहीं कर सकते लेकिन कोट के और के बाद उन्हों ने मेरे ही सामने दोमिट में से चेंज कर दिया और मेरे पास एक ही बिल नंबर के तीन अलग-अलग बिल हैं मैं आपको प्रव एक एक करके दिखाऊंगा एक बिल है मेरा 62,126 का दूसरा बिल है मेरा 25,828 का और तीसरा बिल है मेरा 25,556 का और उसके बाद जो लास्ट में एक वरतामा था टोटल चार बिल हो गए उसके अंदर 20,449 का तो ये बिल में भर चुका हूं मैं आपको दिखा तो इसके अलावा मैं आपको बाकी बचे हुए सारे एकिक करके इसमें दिखाता हूं कि पहले तो इन बिलो को देखकर के आप समझ सकते हैं कि MPEB के एंपलोईज के पास सभी तरह के अधिकार होते हैं चाहे हो एक छोटा सा एंपलोईज हो जो सिस्टम से MPDiscome साइट जिस पर की एक करेक्शन करते हैं उस MPDiscome की साइट पर बड़े ही आसानी से अपने बिल को जो है चेंज कर सकते हैं और इसमें एक बात यह है जानने की कि इसमें किसी भी तरह के जो चेंजर से चोटा एंपलोईज करता है उसको बड़े किसी अधिकारी से अप्रूवल होना चाहिए लेकिन अगर आप सोच सकते हैं कि उसी जगह अगर उस एंपलोईज की जगह मैं हूँ मैं MPB का एंपलोईज हूँ और मेरे घर पे 20,000 रुपे का या 30,000 रुपे का बिल आ जाता है तो मैं बिना किसी का अधिकारी को बताए अगर उस बिल को एडिट करके 1000 या 2000 कर देता हूँ तो ये किसी को पता नहीं चलेगा तो ऐसे अगर किसी भी तरह कि अगर कुछ घोटाले हो रहे हैं मिस्टर कृष्ण कुमार देशमुक ने ये जो बिल है इस बिल का नंबर आप देखेंगे 903940809333 है इसके बाद जो है ये बिल की जो राशी है 1269 रुपे की है 1247 इसके बाद में आप दूसरा बिल देखिए सेम बिल नंबर है इसके अंदर 903940809333 कृष्ण देशमुक उसके बाद जो है 92 रुपीज ओन ली ये दूसरा बिल है सेम बिल नंबर जा उसके बाद ये तीसरा बिल है सेम बिल नंबर 90394080933 उसके बाद क्रिश्णा देश्मुक के नाम से ही उसके बाद में इस बाद जो अमाउंट है वो 158 का हुए तो टोटल इसके अंदर जाया है एक 1269 का एक बानु का और एक 158 का टोटल इसके अंदर तील यह संगम नगर जोन का है अब यह वो केस है जो मेरे पास लोगोंने आगे आकर के बताएं कि हमारे साथ इस तरह की प्रॉब्लम्स हुई है ऐसे और भूट सारे केस हैं जो भूगता अपने टाइन को खराब ना होने की वज़े से बिल भर देते हैं इस तरह की होरे गफलों के लिए चुप रहते हैं ब पांधे का बिल आया था वो परस्णली मुझसे मिलना थे उन्होंने मुझे बता रहा कि मेरे हाँ पर ही 40 last रूपए का बिल आया था पर मेरे एक मेरे एक एमपीब में एंपलोई थे तो अन्होंने मेरे बिल को मात्र अठवी सुर्पे में गनवर्ट तरके मैरे जो बिल है म मुझे लगा, इतना लंबा समय आपने खराब किया आप उनका ये कहेना था कि ये मेरी मुर्खता है कि हमेने इतना लंबा समय लगाया लेकिन मैं उन सभी लोगों कहना चाहूँगा कि इतना टाइम मुझे MPB में लगाने के बाद ऐसे कितने ही सारे गोड़ाले और अच्छे कितने ही सारे जो खामिया है MPB के अंदर उसके बारे में पता चला और मुझे ये चीज रियलाइज करी कि इससे में अक्यला ही परेशा नहीं था मुझसे कहीं ज़्यादा अमाउंट वाले कोई ज़्यादा बिल वाले लोग भी और ज़्यादा गरीब लोग भी परेशान थे तो उसी से मुझे मोटिवेशन मिला कि अब मुझे ऐसा कुछ करना चाहिए कि इस तरह के सभी काम बंद हो इस वीडियो के आखरी में मैं आपको एक बहुत इंपोर्टेंट टिप देना चाहूंगा बिजली के बिल को कम करने के लिए या एक लेवल में बनाये रखने के लिए नॉर्मल ये इतना अपना आता है मंतली तो बिजली के बिल्कुल कम करने के लिए ये जरूरी नहीं है कि आप बिजली के उपकरणों कम से कम यूज करें या जरूरत होने पर बंद कर दें उससे कहीं जाधा important है आपके महेने की हर महेने जो भी reading होतीए वो सही हो रही है यह도ी नहीं क्योंकि आप हर चीज के लिए इन्हें पे करते हैं आपके बिल में मीटर प्रभार के नाम से शुल्क लगा होता है दस रूपे जो कि आपके मीटर का रीडिंग का शुल्क समझ लए या मीटर का आप इसमें किराय समझ लए जो भी मीटर स्लिटे चार्ज लगते हैं तो आप इनके उस चीज के लिए पे कर रहे हैं तो इस चीज का बिल्कुल ध्यान रखिए कि जिस तरह से आप बिजली के उपकरणों को जरूद ना होने पर बंद कर देते हैं उससे कहीं ज्यादा इंपोर्टेंट बिजली के बिल्कुल कम करने के लिए यह है कि आप हर मैंने अपनी रीडिंग की जो एंटरी होग बेटरीडर के तुरूद की उसके उपार ध्यान रखिए थेंक्स पोर रखिए ऑचल के लिए बेटरी डो मैंने अपनी रखिए प्यादा इंप प्यादा बिल्कुल Kट्ड़ मैंने इंपनी पालत बांटरीव की जो एंफ व्यान रखिए दोगल